Hello friends, welcome to my channel. Market के करंट स्टेटस को जानने के लिए हमें मार्केट का ओवरव्यू एक देखना पड़ेगा, वो ओवरव्यू मैं दिखाता हूँ। मार्केट इस रेंज में 9 तारीख को एंटर किया, मार्केट ने डबल टॉप बनाया, उसके बाद फॉल किया। मार्केट इस लेवल से सपोर्ट लेता है और यहाँ से ऊपर जाने की कोशिश करता है, लगातार तीन बार यहाँ सपोर्ट लेता है। उसके बाद मार्केट जब ऊपर जाता है उसी लेवल्स पर जहाँ डबल टॉप बनाया था वहीं से रेजिस्टेंस लेता है। मार्केट वहाँ से उस दिन थोड़ा सा फॉल करता है, उसके बाद अगले दिन गैप डाउन ओपनिंग होके मार्केट यहाँ पर आके स्टॉप हो जाता है, मार्केट यहाँ आके बंद हो जाता है। फिर उसके बाद जब मार्केट अगले दिन गैप अप ओपन होता है, फिर उसके बाद ऊपर तक के लेवल पर जाता है। अभी हम यहाँ पर हैं। नो डाउट मार्केट में वॉलेटिलिटी बहुत है और मार्केट में वॉलेटिलिटी के चलते हमें थोड़ा ओवरव्यू लेना होता है, इसलिए ज़्यादा छोटे टाइम फ्रेम पे ना होके मैं 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे हूँ। यहाँ साफ साफ दिखता है कि ऊपर वाला लेवल हमारे लिए रेजिस्टेंस है और नीचे वाला लेवल हमारे लिए सपोर्ट है। मार्केट जब भी उस पर जाता है तो लगातार रेजिस्टेंस लेके नीचे आता है और लगातार सपोर्ट ले रहा है। तो अब हमें इस छोटे से ओवरव्यू से क्या पता चलता है कि मार्केट ऊपर वाले लेवल पे जब भी जाएगा वहाँ से रिवर्स होगा और अगर इसे ब्रेक कर देता है तो ऊपर के लेवल्स की तरफ चलेगा। तो फर्स्ट ऑफ ऑल एक बात तो क्लियर हो गई कि मार्केट जब इन लेवल्स के ऊपर जाएगा तब जाके वो बुलिश होगा। तो उससे पहले हम बुलिश के बारे में नहीं सोचेंगे और इस लेवल पे आके पुट लेने के बारे में ही सोचेंगे सबसे पहले। हाँ, जब मार्केट इसको डिसाइसिवली ब्रेक करता है, इस लेवल को भी ब्रेक करता है, क्योंकि यहाँ एक रेंज थी, ये इसका टॉप लेवल है, इस लेवल को भी ब्रेक कर देता है, फिर उसके बाद हम आगे बुलिश होने के बारे में सोच सकते हैं, लेकिन इस रेंज में नहीं। मंडे के दिन अगर गैप अप ओपन होता है तो मार्केट यहाँ से रेजिस्टेंस लेगा ऑब्वियसली, और अगर उसके ऊपर भी निकल जाता है तो फिर वही जो मैं बुलिश होने की बात कह रहा हूँ, वो बुलिश होने की तरफ हम अपना व्यू चेंज करेंगे, व्यू साइडवेज टू बुलिश की तरफ जाएगा। नाउ अगर अब मार्केट फ्लैट ओपन होता है तो मार्केट को कुछ नहीं करना है, मार्केट को ऊपर के लेवल पे या नीचे के लेवल पे कहीं ना कहीं जाने देना है। मार्केट की हिस्ट्री बता रही है कि इस साइडवेज रेंज के अंदर जब भी मार्केट नीचे से सपोर्ट लेता है तो ऊपर वाले लेवल को जाके टच जरूर करेगा और एक बार दो बार टच करके वो नीचे आता है। अभी मार्केट इस कंडीशन में है।
That's it for this video. Subscribe to my channel, press the bell icon and like the video.